दस मिनिट में 10 पोस्ट, जी हां, सही सुना आपने, दोस्तों आज हर एक बिजनेस ओनर, हर एक प्रोफेशनल चाहता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा कॉंटेंट बनाए और उसे शेयर करे पोस्ट करे, लेकिन कॉंटेंट बनाने के लिए, इमेज़स बनाने के लिए, पो शेर कर सकते हो अपने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पे तो चलिए अगर आपको यह सीखना है तो यह सीखने के लिए जाने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिए तो दोस्तो मेरा नाम है ओमकर गायकवड मैं कैनवा सिखाता हूँ हिंदी में और समझाता हूँ कि कैसे कैनवा इस्तमाल करके उसके अलगलक फीचर्स टूल इस्तमाल करके आप बड़िया सा कॉंटेंट मना सकते हो और अपने बिजनेस की मार्केटिंग और प्रमोशन कर सकते हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को और इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरे कैनवा में तो यहाँ पर आप देख सकते हूँ कि हम आ चुके हैं कैनवा में और यहाँ पर सबसे पहले हमें जाना है कैनवा डॉक्स में तो कैनवा डॉक्स यह कैनवा का एक नया फीचर है जिसमें सबसे पहले हम content बनाएंगे तो चलिए आपको ले चलता हूँ canva docs में तो यह जो सामने आपको दिख रहा है यह है canva docs और canva docs मतलब canva का document और canva docs का एक बहुत ही बड़िया feature है जिसका रामे magic words और इस magic words feature को आज हम यहाँ पे इस्तमाल करने वाले है तो कैसे इस्तमाल करें तो यह जो plus button आपको दिख रहा है सामने इस button के उपर click किजिए और यहाँ पे option है magic right तो magic right यह canva का थोड़ा बहुत AI वाला feature है तो इसके अंदर जाते हैं और यहाँ पे मैं canva को कुछ बता दाओ तो मैं canva को बताता हूँ 10 tips for growing business online तो मैं canva को बता हूँ कि भाई मुझे बता 10 tips online business grow करने के लिए और enter कर देता हूँ देखिए क्या आता है क्या हमें 10 tips मिलेंगे चलिए देखते हैं canva क्या use करता है और क्या वो हमें सही सही tips दे पाएगा तो canva का भी यह AI टूल है जो की उसे कहते हैं canva magic rights और देखते हैं इसकी मदद से हमें क्या result आज यहाँ पे मिलते हैं तो यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हो तो नीचे फिर से और एक बार सर्च कर सकते हो यहाँ पे मैं टाइप कर लेता हो 10 tips to become successful in life तो life में successful होने के लिए 10 tips मुझे बताओ तो ऐसे मैंने canva को बोल दिया है और अगर आप देखोगे तो यहाँ पे canva ने मुझे copy कर लेता हो तो इस सब को मैंने right click करके यहाँ पे copy कर दिया है और अब मुझे जाना है Google में और एक Excel sheet मुझे बना नहीं है इस 10 tips की तो इसके लिए मैं जा रहा हो मेरे Google Drive में जहाँ पे मैं Excel sheet बना सकता हो Google sheet अनाम का Google Drive का software यूज़ कर सकता हो और एक sheet बना सकता हो तो चलिए यहाँ पे new कर देता हो और new में यहाँ पे लिखा है Google sheet तो Google sheet के उपर हम लोग click करेंगे और इसे हम इस्तमाल करेंगे तो यह sheet मेरे सामने आ चुका है इस sheet को हम लोग यहाँ पे अपना जो भी content आया था जो 10 tips थे उसे हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे तो यह हो गए हमारे 10 tips और इस sheet को मैं नाम देता हो let's say 10 10 life tips तो यह नाम सिर्फ मैंने मेरे लिए दिया है और इस sheet को मुझे डाउनलोड करना है तो डाउनलोड कैसे करे हैं तो फाइल में जाईए फाइल में डाउनलोड को ऑप्शन मिलेगा और डाउनलोड में csv कॉमा सेपरेटेट वैल्यू यही फाइल आपको डाउनलोड करनी है तो यहाँ पे मैं डाउनलोड कर रहा हूँ csv फाइल और इस फाइल को मुझे सेव करना है मेरे लैप्टॉप पे तो पार्ट वान यहाँ पे कंप्लिट हो गया जो कॉंटेंड मुझे चाहिए था उससे मैंने सेव कर लिया है उसको मैंने शीट में अप्लोड कर दिया और शीट को मैंने डाउनलोड भी कर दिया अब आता है पार्ट टू जहाँ पे हम एक्ट्वल डिजाइनिंग करेंगे तो चलिए इसके लिए चलते हम कैन्वा में और बलकि अब मुझे मोटिवेशनल पोस्ट बना नहीं है तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ मोटिवेशनल पोस्ट तो यहाँ पर मैं सर्च कर रहा हूँ motivational post for instagram और वो भी मुझे चाहिए instagram के लिए तो यहाँ पर मैं टाइप कर रहा हूँ instagram देखिए तो instagram मिलता है यहाँ पर yes तो let's say quote instagram post motivational और quote के लिए हम लोग इस्तमाल कर सकते हैं कुछ theme हमें यहाँ पर चाहिए इसलिए मैं इसे सर्च कर रहा हूँ और कोई अलग theme मुझे यहाँ पर मिलती है क्या चलिए हम लोग देखते हैं क्या कुछ अलग हम यहाँ पर कर सकते हैं okay so बहुत सरे themes यहाँ पर आवले बले कोई भी theme इसमें से जो भी आपको अच्छी लगे वो theme आप यहाँ पर ले सकते हो तो चलिए यहाँ पर मैं एक अच्छी सी theme ले लेता हूँ और उसको इस्तमाल करके हम आगे बढ़ते हैं तो देखे यह theme मुझे अच्छी लगी तो इस theme को मैंने ले लिया है free ले सकते हो paid ले सकते हो कोई भी problem नहीं है और इसे मैं क्लिक कर रहा हूँ customize this template तो customize this template मतलब यह template मैंने सामने आ चुका है और अब मुझे वो data जो हमने सर्च किया था उसे इसके अंदर इस्तमाल करना है तो कैसे करें ध्यान दीजिए यहाँ पर एक Anva का एक tool है जो कि है apps में तो यहाँ पर हमें जाना होगा apps में तो apps में चलते हैं और apps में यहाँ पर आपको एक tool मिलेगा जिसका नाम है bulk तो bulk creator इसके उपर आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पर data एंटर करना है data आप manually enter कर सकते हो या फिर CSV फाइल upload कर सकते हो तो दो option है manual और CSV manual करना है तो अगर आपके बाद अपने कुछ tips है तो manually आप यहाँ पर add कर सकते हो नाम चेंज कर सकते हो और email ID बता सकते हो और बाकी की चीज़े add कर सकते हो अगर नहीं करना है तो हम यहाँ पर करेंगे अभी CSV तो जो CSV हमने बनाई है तो चलिए मैंने यहाँ पर CSV को select कर लिया है और देखिए क्या आदा है तो यहाँ पर मेरा data आ रहा है और यहाँ पर हम लोग try करते connect करने के लिए तो यहाँ पर मुझे यह data चाहिए one step at a time इसके उपर मुझे data चाहिए तो इसे मैं select करूँगा right click करूँगा और यहाँ पर मैं बताऊँगा connect data दिख रहा है connect data और connect data में मुझे यहाँ पर मेरा goal दिखेगा यह देखिए यह data है मेरा तो इस data के उपर मैं click कर रहा हूँ जैसे ही मैं यह इस data के उपर click करूँगा तो यहाँ पर देखिए continue का button enable हो चुका है दिख रहा है continue का button enable हो चुका है और अगर आप यहाँ पर उपर click करूगे okay तो यहाँ पर आपको पूरा data में लिगा okay so continue के उपर click कर देखिए और देखिए पूरा data में लिगा 10 tips जो भी हमने निकाले थे न वह सारे 10 tips यहाँ पर आ चुके है तो इसे मुझे अगर generate करना है तो generate pages में click करूँगा और सारे pages automatically यहाँ पर generate हो जाएंगे सारे pages automatically यहाँ पर generate हो जाएंगे देखिए यह है पहला page, दूसरा page, तीसरा page, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10 okay अब इसे थोड़ा सा आपको adjust करना है और बन गए आपका काम थोड़ा सा adjust कर लिजए इसको content को आपको काम बन जाएगा okay so यह देखिए इस तरह से आपको adjust करना है सिर्फ alignment adjust करना है बाकि design वाला पार्ट कुछ भी आपको यहाँ पर नहीं करना है अगर आप चाहते हो इसका color change करना है और अच्छे से और इस्तमाल करना है तो वह भी आप कर सकते हो manual changes आप कर सकते हो so major part यहाँ पर हो चुका है अब इसे color change करकर के आपको इस्तमाल करना है तो वह भी आप कर सकते हो अलग-अलग color से अलग-अलग variation से आप इसे इस्तमाल कर सकते हो okay तो यह सारी अलग-अलग color से और भी अच्छा दिखने वाला है तो आप इस्तमाल इसे कर सकते हो तो इस तरह से आप multiple content बना सकते हो जैसे यह template में ले लिया है इस तरह से आप अलग-अलग templates भी ले सकते हो और 10 minute में जी हाँ hardly 10 minute में आप अलग-अलग content बना सकते हो जैसे 10 post बना है वैसे 20 कर सकते हो और 30 भी कर सकते हो तो जो कुछ भी content हमें लगता है हर महीने posting करने के लिए वो पूरा content आप बैठे बैठे यूँ ही create कर सकते हो तो दोस्तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा क्या आपने कुछ नया सीखा क्या आज कुछ नया सीखने के लिए आपको मज़ा आया प्लीज मुझे comment में बताइए कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा और अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like किजिए comment भी किजिए और अपने दोस्तों के साथ share करना बिलकुल न भूले और इसी तरह से canva के नए नए tools, features सीखने के लिए चैनल को subscribe कीजिए अपने दोस्तों के साथ share भी कीजिए और अगर आपको और कुछ सीखना है कुछ नए topic सीखना है कुछ नए tools सीखना है canva के ही तो please मुझे वो भी बताइए comment में ताकि उसके उपर मैं जल्दी से जल्दी आपके लिए वीडियो लेके आजाओ तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में यही पे रुकते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए thank you so much बाइबाइ टेक कियर